हेलो दोस्तों, Today's Food में आपका स्वागत है। मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल बेहद टेस्टी और यम्मी यूपी स्टाइल में कढ़ी। इसमें मैंने जो पकौड़ियाँ बनाई हैं वो मैंने प्याज की बनाई है, जो बहुत ही टेस्टी है बनी है और वो कढ़ी के टेस्ट को और अच्छा बना देती हैं। हमारे यूपी में जिस तरह कढ़ी बनाई जाती है, आज मैंने वही कढ़ी आप लोगों के साथ शेयर की है। तो प्लीज़ वीडियो में अंत तक बने रहिए। छोटे स्टेप से ही आपको पता चलेगा कि कढ़ी कितनी टेस्टी बनी है। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो बड़े कटे हुए प्याज और इनको पतले पतले स्लाइस में काटा है। देखिए इस तरीके से पतले पतले स्लाइसेस काटे हैं और फिर इन्हें मैं अच्छे से कर दूंगी ताकि ये सारे स्लाइस अच्छे से खुल जाएं। ये देखिए इस तरीके से। फिर इस पर डालूंगी खूब ढेर सारा धनिया। की पकौड़ी बनाओ कढ़ी वाली तो इसमें हम लोग खूब ढेर सारा धनिया डालते हैं। और फिर मैंने इसमें डाला है क्रश करा हुआ धनिया, भी बहुत अच्छा लगता है। और फिर मैंने इसमें डाला है दो बड़े चम्मच बेसन के, जो हमारी पकौड़ी को बाइंडिंग देगा। और फिर मैंने डाला नमक स्वाद अनुसार, ये देखिए इस तरीके से। और फिर मैं इसमें थोड़ी सी हींग भी डाल दूंगी, क्योंकि बेसन वगैरह की चीज़ों में हींग जो पड़ती है तो वो पेट को बहुत फ़ायदा करती है। और फिर मैंने इसमें डाला एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैं यहाँ पर डालूंगी सब्जी मसाला। इससे क्या होगा, थोड़ा पकौड़िया टेस्ट जो है वो काफ़ी अच्छा आ जाएगा। और आधा चम्मच मैंने इसमें अजवाइन डाल दी है और इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। हमें जितनी ज़रूरत होगी पानी की उतना ही थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैं इसे अच्छे से बाइंड करती रहूँगी ताकि ये पकौड़ियाँ बनाना आसान हो जाए। बस ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा, एक साथ पूरा पानी मत डालिएगा। और ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल तैयार है ये। अब हम यहाँ पर पकौड़ियाँ बना लेंगे। तो मैंने कढ़ाई में डाला है तेल। तेल मैं थोड़ा ही डालूँगी क्योंकि उसी तेल में मैं कढ़ी भी बनाऊँगी, तो जितना होगा मतलब बहुत ज़्यादा मैं तेल नहीं यूज़ करूँगी। तो बस जितना मुझे ज़रूरत होगी मैं उतने ही तेल का यूज़ करूँगी। और मैंने यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ किया है क्योंकि बेसन की पकौड़ी वगैरह सब सरसों के तेल में बहुत अच्छी बनती है। ये देखिए इस तरह मैंने अपनी पकौड़ियों को बना लिया है। ये आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, प्याज की पकौड़ियाँ बहुत स्वादिष्ट लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए यहाँ पर मेरी पकौड़ियाँ बिल्कुल तैयार हो रही हैं। इन्हें मैं धीमी धीमी आंच पर घुमा घुमा कर तल लूँगी, फिर मैं इन्हें निकाल लूँगी। ये देखिए इस तरीके से ये गोल्डन हो गई तो मैंने इन्हें निकाल लिया है। अब मैंने कढ़ाई में जो तेल एक्स्ट्रा है उसे मैं निकाल लूँगी। और ये देखिए कढ़ाई में मैंने बिल्कुल एक चम्मच के बराबर तेल छोड़ा और सारा निकाल लिया। और उसमें मैंने डाला जीरा, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च। इनको थोड़ी देर अच्छे से भूनूंगी और फिर मैं इसमें डालूंगी हल्दी और इसे थोड़ी देर चलाते हुए पकाएंगे ताकि हल्दी का जो कच्चापन है वो निकल जाए। देखिए इस तरीके से हमें इसे अच्छे से तेल में पका लेंगे खूब अच्छे से। मैंने आधा कटोरी बेसन को दो कटोरी मट्ठे में अच्छे से भिगो दिया था और ये देखिए इसका घोल बनाया था और उसको अब हम उसी में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि बेसन बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है तो पानी डालकर हमें उसे कम से कम 10-15 मिनट तक पकाना है। तब हमारी कढ़ी अच्छे से पकेगी। ये देखिए, मुझे थोड़ा खट्टा कम लग रहा है क्योंकि यूपी में तो भाई खट्टी ही कढ़ी अच्छी लगती है तो मैंने इसमें थोड़ा सा मट्ठा और मिला दिया। दो दिन पुराना मट्ठा है ताकि ये खूब खट्टी हो जाए कि यूपी में तो भाई खट्टी खट्टी कढ़ी ही अच्छी लगती है और जब तक कि वो अच्छे से खट्टी नहीं होती है तब तक मज़ा नहीं आता है। हमारे यूपी में तो इसी तरीके की कढ़ी बनती है। आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताना कि किसको किसको खट्टी कढ़ी बहुत अच्छी लगती है। ये देखिए, ये हमारी कढ़ी अच्छे से पक रही है। इसे हमें धीमी धीमी आंच पर कम से कम 10 मिनट तक पकाना है, क्योंकि क्या होगा कि हमारा बेसन अच्छे से पक जाएगा और मट्ठा वट्ठा जो पड़ा है वो सब भी पक जाएगा तो कच्चापन नहीं रहेगा इससे। और ये देखिए कितनी स्वादिष्ट लग रही है ना बढ़िया देखने में, तो आप सोचिए खाने में कितनी टेस्टी होगी। और ये देखिए, ये हमारी कढ़ी बिल्कुल पककर तैयार है। ये देखिए बिल्कुल गाढ़ी हो गई है। हमारी कढ़ी बिल्कुल पककर तैयार हो गई है, देखने में भी बिल्कुल यम्मी लग रही है। अब हम इसे बंद कर देंगे। तो अब हम तैयार करेंगे इसका छौंकन। तो मैंने लिया है छौंकन के लिए यहाँ पर सरसों का तेल और उसमें मैंने डाला एक चम्मच राई। राई अच्छे से हो जाएगी तो मैं उसमें डालूँगी एक चम्मच जीरा, जो काफ़ी अच्छा लगता है कढ़ी में, और फिर दो हरी मिर्च। जब ये हमारा छौंकन अच्छे से तैयार होगा तो मैंने यहाँ पर सूखी लाल मिर्चें डाली हैं। इन सब का फ्लेवर कढ़ी में बहुत अच्छा लगता है। फिर मैंने डाला मीठी नीम। जब ये अच्छे से कड़कने लगी तो मैंने अपना छौंकन कढ़ाई में डाल दिया। ये कढ़ी में कितना टेस्टी लग रहा है ना छौंकन। और फिर इसे चलाकर छौंकन को अच्छे से पूरी कढ़ी में मिक्स कर दिया तो हमारी कढ़ी बिल्कुल रेडी है। आइए इसे सर्व करते हैं। के लिए मैंने एक बाउल लिया है और उसमें अपनी पकौड़ियों को जो मैंने प्याज की बनाई थी उनको रख दिया है। ऊपर से अपनी कढ़ी चटपटी डाल दी है। देखने में कितनी यम्मी लग रही है ना हमारी कढ़ी, ये बहुत स्वादिष्ट है। पर आप इस तरीके से खाएंगे ना तो बिल्कुल उंगलियां चाटते रह जाएंगे। मैंने दो पकौड़ी और रख दी, उसके ऊपर भी डाल दी है कढ़ी। ये बहुत अच्छा लगता है। अरे यूपी में तो भाई ऐसी ही कढ़ी टेस्टी बनती है, खट्टी खट्टी बढ़िया। दिन का पुराना मट्ठे हो और उससे बनाए ये टेस्टी कढ़ी बहुत अच्छी बनेगी, बहुत यम्मी बनेगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये यूपी की कढ़ी कैसी लगी। Okay, bye.